गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं T S Meena, T S academy पे आपका स्वागत है। चलो तो कल जहां से हुआ था उससे अगला पार्ट लेके स्टार्ट है। ओके चलो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अपना क्वेश्चन है कि फोर की पावर सिक्स वन, फोर की power six two plus four की पावर सिक्स थ्री, फोर और प्लस फोर की पावर सिक्स फोर, यह संख्या जिसमें किससे विभाजित होगी। अपने ऑप्शन दिए गए हैं थ्री, टेन, इलेवन और थर्टीन, किससे डिवाइड होगी। ओके चलो ठीक है, तो अपन सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चनों में क्या करेंगे, सॉल्व, यानी फोर की पावर सिक्स वन को अगर मैं कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ बचेगा वन प्लस यहाँ कितना बचेगा, यहाँ बचेगा फोर की पावर वन प्लस यहाँ कितना बचेगा फोर की पावर टू, यहाँ बचेगा फोर की पावर थ्री। ठीक ठीक है, फोर की पावर सिक्स वन यहाँ बचेगा ये कितना पाँच और वन प्लस फोर, फोर की पावर टू ये हो जाएगा सोलह, ये कितना हो जाएगा फोर की पावर थ्री सिक्सटी फोर। ठीक ठीक है, फोर की पावर सिक्स वन इन दोनों को जोड़ो तो कितना आ जाएगा चौंसठ और सोलह अस्सी, अस्सी और चार चौरासी, चौरासी ने एक पिचासी। ठीक है, इक्वल, यानी इस फोर को फोर की power six into eight five इससे लिख लूँ। ठीक ठीक है, अब अपने को इसने बोला कि जो दी गई संख्या यह किससे विभाजित होगी, जो दी गई संख्या यह किससे विभाजित होगी, तो ऑप्शन देखो तीन से क्या डिवाइड हो जाएगी, नहीं होगी, इलेवन से, थर्टीन से, तीनों से नहीं होगी, यानी कुल मिलाकर अगर टेन से डिवाइड करूं, मैं टेन से डिवाइड करूं तो ये जाएगा सेवनटीन टाइम और यहाँ टू बचेगा, इस टू से जाएगा फोर टू टाइम, यानी कुल मिला के टेन इसको डिवाइड कर देगा। मेरा ऑप्शन बी सही है, टेन, ओके ऑप्शन बी सही है। ठीक ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन बोल रहा है यदि n एक प्राकृत संख्या है तो सिक्स की पावर n माइनस वन निम्न निम्नलिखित में से पूर्णतया विभक्त होगी। यानी n एक प्राकृत संख्या, यानी प्राकृत संख्या मतलब अपना मान n की वैल्यू बराबर वन टू थ्री ऐसे करके ऑन सॉन, ठीक है, इन्फिनिटी तक, यानी प्राकृत संख्या है तो यह किससे डिवाइड होगी, यह किससे डिवाइड होगी, तो यह अपने को देखना है। यानी अगर अपने पास वैल्यू दे रही है सिक्स की पावर माइनस वन, इसमें एन की वैल्यू अगर मैं वन रखता हूँ, एन की पे अगर मैं वन रखता हूँ तो सिक्स माइनस वन बराबर फाइव, यानी फाइव ऑप्शन में नहीं है, यानी पाँच से तो ये भी कटेगा और ये भी कटेगा, यानी इन दोनों को नहीं लगा सकते। इसी प्रकार अब एन बराबर अगर मैं दो रखता हूँ माइनस वन, ठीक है, एन बराबर दो रखा तो छत्तीस माइनस वन बराबर थर्टी फाइव, क्या थर्टी फाइव ऑप्शन में है? तो यह संख्या इससे डिवाइड होगी, यह संख्या इससे डिवाइड होगी। ठीक ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? अगला क्वेश्चन बोल रहा है यदि n एक धनात्मक पूर्णांक है तो थ्री की power four n minus four की पावर थ्री एन सदैव किस संख्या से विभाजित होगी? ठीक है, ठीक, सोल्व। इसको कैसे करते हैं? इसको करते हैं, ये बोल रहा है अपना ऑप्शन क्या दे रखा है, थ्री की पावर एन माइनस फोर की पावर थ्री एन। ठीक ठीक है। इसको क्या करूं, अगर थ्री की पावर फोर इसकी होल पावर एन, फोर की पावर थ्री इसकी होल पावर एन लिख दूं। ठीक, थ्री की पावर फोर होता है एट्टी वन माइनस इसकी पावर एन, ये कितना होगा सिक्सटी फोर इसकी पावर एन। अब एक फॉर्मूला लिखाया था, एक फॉर्मूला बताया था मैंने, यदि x की पावर एन माइनस एक्स की पावर वाई, सॉरी वाई की पावर एन, ठीक, यह हमेशा डिवाइडेड होगी एक्स माइनस वन से, सॉरी एक्स माइनस वाई से। तो यहाँ लिख लूँ, अगर x की वैल्यू ये है और y की वैल्यू ये है तो इक्यासी माइनस सिक्सटी फोर, यानी ये संख्या डिवाइड होगी हमेशा सत्रह से। किससे डिवाइड होगी? हमेशा सत्रह से। ठीक ठीक है। X की पावर एन माइनस एक्स की पावर वाई की पावर एन, ये हमेशा डिवाइड होगी एक्स माइनस वाई से। ठीक है ठीक है। तो आपने क्या लिखा, एक्स माइनस वन, ये एक्स की वैल्यू, ये वाई की value, x minus sixty four, मैंने एक्स माइनस वाई कर दिया सेवेंटी, यानी ये संख्या सेवेंटी से डिवाइडेड हो जाएगी। कोई सी भी वैल्यू रख लो आप, हमेशा सेवेंटी से डिवाइड हो जाएगी। ठीक है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 17 की पावर 200 को 18 से विभाजित किया जाए, 18 से विभाजित है, यदि 17 की पावर 200 को 18 से विभाजित करने पर शेषफल क्या बचेगा? ठीक ठीक है, सोल्व, यानी ये 17 की पावर 200 को अपने को डिवाइड करना 18 से, तो शेषफल, आपका शेषफल क्या आएगा? शेषफल निकालना अपने को। ठीक, क्या इस 17 को 18 माइनस वन करके इसकी पावर 200 कर दूं, कोई दिक्कत नहीं। ठीक ठीक है। आगे देखो, क्या यह 17, अगर इन दोनों का अगर मैं खोलूँगा, ये खोलूँगा, अगर मैं इसका ब्रैकेट खोलूँगा तो ये 18 से 18 से डिवाइड हो जाएगा, यानी यहाँ तो ज़ीरो बचेगा, इसमें से एक में से डिवाइड करूँगा तो नहीं जाएगा ना, माइनस वन इसकी पावर टू हंड्रेड अपॉन अट्ठारह। ठीक ठीक है। अगर ये संख्या सम है, ये संख्या सम है तो पॉजिटिव आएगा, ये संख्या पॉजिटिव है, संख्या सम है तो धनात्मक संख्या और अगर यह संख्या विषम है तो ऋणात्मक ऋणात्मक संख्या। ठीक ठीक है। तो यह एक सम संख्या है, यानी इस माइनस वन की पावर दो सौ है तो यहाँ वन ही बचेगा अपॉन अट्ठारह। ठीक, यानी मेरा शेषफल बचेगा, मेरा शेषफल बचेगा बराबर वन। ठीक है, ऑप्शन नंबर ठीक ठीक है। ये क्या बोल रहा है, यदि अपने को एक संख्या दे रखी है five nine seven five two three को मैं देखो संख्या देखो एक बार रिपीट कर देता हूँ, five nine seven five two three में सेवन का स्थानीय मान और जाति मान। मैंने स्टार्टिंग के दिन मतलब पार्ट फर्स्ट में बताया था कि जाति मान, जातीय मान और स्थानीय मान, स्थानीय जाति मान और स्थानीय मान, जाति मान स्थानीय मान, जाति मान किसी भी संख्या का वही संख्या होती है, जाति मान किसी भी संख्या का वही होती है। और स्थानीय मान मैंने बताया था अगर इकाई स्थान पे हैं, इकाई स्थान पे हैं तो मल्टीप्लाई वन करते हैं, दहाई स्थान पे हैं तो मल्टीप्लाई टेन का करते हैं, और अगर सैकड़ा के स्थान पे हैं, सैकड़ा के स्थान पे हैं तो मल्टीप्लाई सौ का करते हैं, हजार के स्थान पे हैं तो मल्टीप्लाई थाउजेंड का करते हैं। ठीक ऐसे ही आगे चलती जाएगी। यह है स्थानीय मान की वैल्यू। ठीक है, स्थानीय मान पे ये, लेकिन जाति मान किसी भी संख्या पे आ रहा हो उसका जाति मान वही होगा। इसने बोला सात का स्थानीय मान और जाति मान, सात का स्थानीय मान मैंने क्या था वही संख्या होती है, और सॉरी सात का जाति मान सात ही होता है और सात का स्थानीय मान। अब सात देख लो मल्टीप्लाई करके किसी स्थान पर आ रहा है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, यानी इसमें थाउजेंड का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक, तो क्या बोल रहा है कि स्थानीय मान और जाति मान का अंतर कितना होगा, ये तो हुआ स्थानीय मान और ये हुआ अपना जाति मान, दोनों का डिफरेंट आएगा। सात में दस में सात गया तो तीन बचा नौ, बचा नौ और ये छः, आंसर आपका यही आएगा। आंसर कौन सा आ रहा है इसमें से, ये थर्ड वाला आंसर कौन आएगा, थर्ड वाला। ठीक है, ठीक। अब आगे देखो, अब आगे ये बोल रहा है, आगे देखो क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या बोल रहा है? चार प्राकृत संख्याएँ इस प्रकार हैं कि तीन तीन करके जोड़ने पर योग क्रमशः 180, एक सौ सत्तानवे, दो सौ आठ तथा 222 प्राप्त होता है, तो इनका माध्य कितना होगा? देखो ये थोड़ा क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है और एसएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इसको करते हैं सोल्व, इसको करते हैं सोल्व। ठीक है, ठीक है। चार प्राकृत संख्याएँ अपन ने मान ली चार संख्या है ए बी सी और डी। इसने क्या बोला कि तीन तीन करके जोड़ते हैं। पहले मैंने जोड़ ली A plus B plus C, इसका योग उसने दे रखा है वन एट्टी। ठीक है, उसी प्रकार अगली तीन को जोड़ते हैं बी सी और डी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी वन नाइन सेवन। ठीक है, ठीक, इसकी कितनी आएगी वन नाइन्टी सेवन। इसी प्रकार सी डी और सी डी और A plus sorry plus A, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है उसने दो सौ आठ। ठीक, ठीक है। इसी प्रकार डी ए और ये बी, इसकी वैल्यू कितनी आएगी दो सौ बाईस। ठीक, ठीक है। अब इन सभी को जोड़ लेते हैं क्योंकि उसने अपना माध्य पूछा, माध्य पूछा, माध्य का मतलब क्या होता है, जितनी भी संख्या है उन सभी का डिवाइड कर दो, माध्य निकल जाएगा। अब देखो इसको जोड़ लो, एक यहाँ है, एक ए यहाँ है, एक यहाँ है, यानी टोटल तीन ए हो जाएगा। इसी प्रकार बी यहाँ है, बी यहाँ है और एक बी यहाँ है, यानी टोटल थ्री बी हो जाएगा। और सी देखो एक दो तीन, थ्री सी हो जाएगा। ठीक वैसे ही तीन डी हो जाएगा। टोटल इनकी वैल्यू कितने आएगी, टोटल इनकी वैल्यू देखो सात और आठ पंद्रह दो सत्रह का सात, कैरी कितना वन, नौ और एक इसमें जोड़ा नौ, नौ नौ अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस की जीरो, कितना कैरी दो, कितना आया तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हो गया आठ सौ सात। अगर इन सभी में से मैं अगर एक कॉमन ले लेता हूँ, सॉरी थ्री कॉमन ले लेता हूँ, तो A plus B plus C plus D, ठीक है, अगर तीन मैंने बाहर ले लिया तो वैल्यू कितनी आएगी आठ सौ सात। ठीक है, आठ सौ सात। ठीक, ठीक है। देखो यहाँ ले लेते हैं, इस, इस वैल्यू को यहाँ ले लेते हैं। ठीक है, यानी A plus B plus C plus D बराबर ये कितना होगा आठ सौ सात अपॉन थ्री। ठीक, ठीक है। तो ए बी सी की वैल्यू कैसे आएगी ये, अब उसने बोला इनका माध्य, तो संख्या कितनी है एक दो तीन चार, चार संख्या, तो चार का डिवाइड इधर किया तो चार का डिवाइड इधर भी करूंगा मैं। ठीक, तीन से काट दो, तीन दूना छः, तीन छंग अठारह, तीन नौ सत्ताईस और ये चार बचा, चार छंग चौबीस, दो बचा, चार सात अट्ठाईस, वन बाई फोर, यही आंसर है इसका, यही आंसर है ऑप्शन नंबर। ठीक, ठीक है। अब आगे देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है संख्या एट की पावर एन और फोर की पावर एन इसमें विभाजित होगी, यह किससे विभाजित होगी जबकि एन एक प्राकृत संख्या है। एन एक प्राकृत संख्या है, ठीक है। मैंने बताया था सोलह, मैंने बताया था कि प्राकृत संख्याएँ, प्राकृत संख्या क्या होती है, यानी नेचुरल नंबर, ये होती है वन टू थ्री, ठीक, ऐसे वैल्यू पुट करके देखो। अगर मेरे पास क्या दे रखा है, इसकी पावर एन माइनस फोर की पावर एन, इसमें अगर एन बराबर ये रख देता हूँ, एन बराबर ये वन टू थ्री रख देता हूँ, एन की वैल्यू मैंने वन रखी, कितना आया, ये आएगा, इसकी पावर वन, इसकी पावर वन बराबर कितना, चार, चार ऑप्शन में आ रहा है, नहीं आ रहा। अगर अपन चार से भी डिवाइड करें तो ये डिवाइड हो जाएगी, दो ऑप्शन तो अपन लगा नहीं सकते। दूसरा रखो टू, यानी एट की पावर टू माइनस फोर की पावर टू बराबर, ठीक है, कितना जाएगा, ये आएगा चौंसठ माइनस ये सोलह इक्वल कितना है, अड़तालीस। क्या ऑप्शन में है, यही आंसर आएगा इसका, यही आंसर आएगा इसका, ठीक ठीक है। आगे देखो, ठीक है, अब आगे देखो, इसमें देखो ये बोला है जब एक पूर्णांक, ठीक है, जब एक पूर्णांक ए को ए को तीन से विभाजित किया जाता है तो शेषफल एक आता है। जब ए प्लस वन को पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल शून्य आता है, तो ए का मान क्या होगा। ये मेरे पास जो संख्या है ये तीन है, ये क्या है, ये तीन है। तीन से ये बोला जब एक पूर्णांक ए को तीन से विभाजित किया जाता है तो शेषफल वन आता है, और जब ए प्लस वन को पाँच से विभाजित किया जाता है तो शेषफल शून्य आता है, तो ए का मान क्या होगा। देखो ए को मान लिया जाए कि मेरी ए वाली संख्या ये है, ठीक है, इस ए को मैं तीन से विभाजित करूंगा तो यहाँ कितना बचेगा मेरा, यहाँ बचेगा बीस और टू बाई थर्ड। अगर मैं इससे डिवाइड करूँगा तो मेरा ऑप्शन ये आएगा, ठीक है, तो मेरा क्या वन बचना चाहिए, जबकि यहाँ दो बच रहा है, ये हो नहीं सकता, ठीक है। इसको ले लो, यानी इस तिरसठ को मैं तीन से डिवाइड करूँ तो ये पूरा कट जाएगा, लेकिन जबकि मेरे को तो यहाँ प्लस वन बचाना है, ठीक है, लेकिन नहीं बच रहा, जीरो बच रहा, यानी ऑप्शन नंबर ये भी सही नहीं। इसी प्रकार सी में चलो, इसमें क्या करूं, अगर मैं तीन से विभाजित करूं तो तीन दूना छः, तीन एकम तीन, प्लस यहाँ पे बच रहा मेरा एक बचा, तीन से इस संख्या को डिवाइड करूं तो मेरा एक बचेगा, यानी इक्कीस या तिरसठ, एक बच रहा, ठीक है, ठीक है।
इक्कीस तिया तिरसठ और एक बच रहा है, ठीक ठीक है, ये शेषफल बच रहा है, तो यहाँ तो परफेक्ट हो जाता है। अब ये बोल रहा है कि जब a plus one यानी इसमें ये चौंसठ को मैंने a माना तो यहाँ प्लस वन करूँगा तो ये कितना हो गया सिक्सटी फाइव, और पाँच से डिवाइड करूँगा तो मेरा शेषफल यहाँ शून्य आता है। और क्वेश्चन मेरा यही बोल रहा है कि ऑप्शन आपका शून्य आना चाहिए, शेषफल कितना शून्य आना चाहिए, यानी यह आंसर इसको सेटिस्फाई करेगा, यह आंसर इसको सेटिस्फाई करेगा। ओके ठीक है, तो ऑप्शन से इसको बना सकते हैं इजीली। ठीक है, अगर थ्योरेटिकल देखें तो थ्योरेटिकल थोड़ा सा लंबा प्रोसेस हो जाता है, इसीलिए अपन थोड़ा क्या है ऑप्शन से इसको देखते हैं। ठीक, ऑप्शन से इसको देख लेते हैं। ठीक है, ठीक, ओके। अब दोस्तों आज क्लास यहाँ तक ही बंद रहेगी, यहाँ यहीं पे ख़त्म करूँगा, थोड़ा सा काम है। और आप चैनल को लाइक और शेयर कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट डालें क्वेश्चन किस प्रकार के चाहिए। तीन टाइप के क्वेश्चन तो मैंने करवा दिए हैं, लेवल जैसे जैसे अपन बढ़ा रहे हैं ना, तो बिल्कुल बेसिक से बेसिक लेवल से अगर टेंथ स्टैंडर्ड का बंदा भी है तो वो भी बिल्कुल समझ जाएगा। ओके, चलो ठीक है, thank you everybody.